एक आलाच के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट ग्राफिक्स कार्ड फॉर पेंटियम G4560 ये कंपेरिजन 200 राइजन 3 पर भी एप्लिकेबल है और हर उस मॉडर्र प्रोसेसर पर जिसे आपने बस एक दो साल पहले ही लिया हुआ है बात करें पेंटियम G4560 की तो वेल तो इस वीडियो को अंतल जरूर देखें मेरा नाम है अब्दुल राशिद और आप देख रहे हैं दे इंडियन बज़ट गेमर सो लेट्स बिगेंग वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ अगर आपने हमारे चैनल को अभी सक सब्सक्राइब नहीं करा तो पहले जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल वाले आइकन को जरूर दमाएं ताकि आप हमारा कोई भी कंटेंट मिस ना करते हैं कन्फिगरेशन की बात करें दोस्तों तो आपको पहले ही पता हो गया कितनी बार मैं आपको एक ही प्रोसेसर का इन्फिगरेशन बताओं देखेंगे कि यह मैक्सिमुम कौन ग्राफिक्स कार्ड जेल सकता है वैसे तो यह कंपेरिशन जो है वो राइजन 3 के लिए भी बिल्कुल सेम है तो जो ग्राफिक्स कार्ड आप पेंटियम जी कुटी पाफ 60 के साथ चूज करेंगे वो राइजन 3 के लिए भी चूज कर सकते हैं हाला कि राइजन 3 पर्फॉर्मेंस के मामले में थोड़ा ज्यादा अच्छा है कंपेरिशन के बार में दोस्तों मैं आपको पहले बता देना चाहता हूं कि कंपेरिशन में चार ग्राफिक कार्ट है वो हमने कंप्लीटली इग्नोर कर दी है अब बात कर लेते हैं हम जो कैसे करेंगे कि आपके लिए ग्राफिक्स कार्ट कौन सा बेस्ट है देखिए मैं आपको एक बात बदा देता हूं 1060 और 1070 के बीच जो पर्फॉर्मेंस जिफ्रेंस है वो ज़्यादा है बाइ आपके स्क्रीन पर यह रहें वह Qolesome मैंद दिफ्रेंस देखिए मैं वहीम स्क्रीन आपके स्क्षाओयं से यह उयारी नापके जह अग्रीन की जा से और बात कानिएthing रहा है। स्क्रीन kite suōn एके स्क्रीन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दोसको अब बेंचमार्क्स की मानें तो आप समझ रखनें कि 1060 आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट ग्राफिक्स काड रहेगा लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि 1060 के साथ जाने के वजाए आप 1050 Ti के साथ जाए क्योंकि बहुत सारे ऐसे सिनारियों आएंगे कि जो गेम्स होते हैं वो जादा दर CPU इंटेंसिव भी होते हैं तो उन गेम्स में हमारा Pentium G4560 इतना जादा होल्ड नहीं कर पाएगा लेकिन मैं आपको एक और सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आपने यह सोचा कि future करना आपको प्रोसेसर तो आप 1060 के साथ जा सकते हैं 1060 के साथ अभी आप जाएंगे Pentium G4560 की कीमत सिर्फ मातरह साड़े 5,000 रुपए है ऑनलाइन और आफलाइन तो आपको 5,000 यह उससे कम में भी मिल जाएगा बाद में आपको और i5, 6500 यह जितना ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर लगाएंगे उतना अच्छा आपको performance भी मिलेगा Ryzen 3 की दोस्तों आप बात करें तो Ryzen 3 के साथ भी आप 1050 Ti के साथ जा सकते हैं लेकिन Ryzen थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है तो अब मैं आपको यह रिकमेंट करूंगा थोड़ा सा पैसा लगाकर 5,000 रुपा महेंगा है बल्कि 4,000 रुपा महेंगा है मेरी माने तो आपको महेंगा पड़ेगा लेकिन आप थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ हो जाएंगे हम लोग के लिए 1080p 1060 उसके लिए best है इसी को ही हम लोग future proof माते हैं वैल आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगाओ और यह comparison आपको अच्छा लगाओ तो पहले जल्दी से like करें सब्सक्राइब करें हमारे इस channel को क्यों हम लोग लाते रहते हैं ऐसे daily awesome content कौन तक देखने के लिए thank you